नमस्कार, आप देख रहे हैं NewZ World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं Uttarakhand की खास खबरों पर। कांग्रेस सेवा दल ने किसान विरोधी बिल का विरोध करते हुए शहीद स्मारक पर भाजपा सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया है। यहां केंद्र के कृषि बिल को किसान विरोधी बताते हुए कांग्रेस सेवा दल के प्रदेश उपाध्यक्ष राजेंद्र दुर्गापाल की अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने शहीद स्मारक पर केंद्र सरकार के खिलाफ नारेबाजी की और किसान बिल वापस लेने की मांग करते हुए पैदल मार्च निकाला। और वहीं Laalkua में भाजपा शक्ति केंद्र की कार्यशाला आयोजित की गई है, जिसमें जिलाध्यक्ष प्रदीप बिष्ट ने कार्यकर्ताओं से बूथ स्तर पर आयोजित होने वाले संगठन के सालाना कार्यक्रमों की उपयोगिता रखी और उनको आयोजित करने के लिए प्रभारी नियुक्त किए। उन्होंने भाजपा सरकार देश के लिए और राज्य के लिए क्यों आवश्यक है, इस पर भी प्रकाश डाला है और केंद्र सरकार राज्य सरकार के द्वारा जनहित में किए जा रहे कार्यों को आम जनता तक पहुंचाने का आह्वान किया। और वहीं देहरादून में कोरोना संक्रमित और मरीजों की मौत में कमी आ गई है। पिछले 24 घंटे में 6 कोरोना मरीजों की मौत हुई है और वहीं दो सौ पिचासी नए मरीज मिले हैं। नैनीताल में सबसे ज्यादा 90 कोरोना मरीज मिले हैं। देहरादून में पैंसठ, हरिद्वार में 36, पौड़ी में 24, ऊधम सिंह नगर में 21, अल्मोड़ा में 15, टिहरी में 9, पिथौरागढ़ में 8, उत्तरकाशी में 7, चमोली में 5 संक्रमित मरीज मिले। Uttarakhand में रोडवेज कर्मचारियों की हड़ताल का चौथा दिन है। कर्मियों की हड़ताल पर चले जाने से जगह-जगह यात्री फंसे हुए हैं। वहीं आक्रोशित रोडवेज कर्मियों ने कहा कि जब तक उनकी मांगों का निस्तारण नहीं होगा, Uttarakhand रोडवेज एम्प्लॉयज यूनियन का आह्वान पर देहरादून मंडल के सभी ड्राइवर और कंडक्टरों ने कार बहिष्कार शुरू किया। Uttarakhand के देवप्रयाग क्षेत्र में एक ऑल्टो कार नदी में जा गिरी, जिसमें सवार दो व्यक्तियों की मृत्यु हो गई है। पुलिस ने इसकी जानकारी दी है। पुलिस सूत्रों ने बताया कि दुर्घटना देवप्रयाग से एक किलोमीटर आगे तीन धारा की ओर हुई है, जहां एक कार अनियंत्रित होकर 200 मीटर नीचे जा गिरी। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची है और एनडीआरएफ की टीम तलाश कर रही है। देहरादून-दिल्ली एक्सप्रेसवे बनने का अब रास्ता साफ हो गया है। भारतीय वन्यजीव बोर्ड ने इस परियोजना को हरी झंडी दे दी है। 180 किलोमीटर के इस EXPRESWAY बनने से देहरादून से दिल्ली मात्र ढाई घंटे में पहुंचा जा सकेगा। ये EXPRESWAY दून से सहारनपुर, शामली, बागपत होते हुए दिल्ली से जुड़ेगा। पिथौरागढ़ में करीब 12 साल पहले गोवा की सड़कों पर अपने बेटे को खो चुकी मां के सामने जब उसका लाल खड़ा हुआ तो उसकी आंखें नम हो गईं। 20 वर्षीय बेटा भी इतने वर्षों बाद अपनी मां को देखकर भावुक हो गया। मां ने भारतीय संस्था से जुड़े लोगों का धन्यवाद किया। हरिद्वार में रेलवे ट्रैक पर ट्रायल के दौरान ट्रेन से कटने वाले चारों युवकों की मौत हो गई है। घटना के बाद ज्वालापुर पुलिस ने दो युवकों के चेहरे की फोटो खींची। इसी आधार पर दोनों की पहचान हो गई है, जबकि दो चेहरे बुरी तरीके से कुचल गए हैं, उनकी पहचान नहीं हो पाई है। लोगों ने फोटो के आधार पर बताया कि एक युवक विशाल चौहान है, दूसरा हैप्पी है। फिलहाल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। ज्यादा खबरों के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहे। नमस्कार।